Hello everyone, welcome to our channel EduCS Physics. To subscribe our channel, press the subscribe button and bell icon to get fast notifications and also like and share our videos. Thank you so much.
Hello everyone, आज हम Kronig penney model के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये टॉपिक बीएससी, एमएससी और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। यह टॉपिक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल EduCS Physics पर भी अवेलेबल हो जाएगा, जिसकी पीडीएफ आप उस चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं वहाँ पर अपलोड कर दूंगा। तो देखिए, Kronig penney model क्या है। तो कोई इलेक-, एक वन डायमेंशनल पीरियोडिक पोटेंशियल में यदि कोई इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो उसको, उसके लिए एक सिंप्लीफाइड मॉडल दिया गया, जिसको हम Kronig penney model बोलते हैं। देखिए, the Kronig penney model is a simplified model for an electron in one dimensional periodic potential. जो वन डायमेंशनल पीरियोडिक पोटेंशियल है उसमें कोई इलेक्ट्रॉन है, उसके लिए एक सिंप्लीफाइड मॉडल दिया गया। देखिए, हम पीरियोडिक पोटेंशियल के बारे में डिस्कस करते हैं। पीरियोडिक पोटेंशियल क्या होता है। Now let's discuss about variation of potential energy in critical sorry crystal lattice. हम क्रिस्टल लेटिक के जो पोटेंशियल एनर्जी है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए, हमारे पास ये एक लेटिक है, वन डायमेंशनल लेटिक है इस डायग्राम में कुछ इस तरह से। तो अब जो हमारे पास कोई मेटल है जो लेटिक में है, अब इसके जो एटम्स है, इसके जो एटम्स है इसमें कुछ एक फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे। सपोज कीजिए ये हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन है। तो जब ये फ्री इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तो होता क्या है कि ये जो पॉजिटिव पॉजिटिव आयंस है ये क्या करते हैं, यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी अप्लाइड करते हैं। किसके ऊपर? इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर। तो ये जब इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो दो पॉजिटिव आयंस के बीच में पोटेंशियल एनर्जी वो ज़्यादा होती है।
जो पोटेंशियल एनर्जी है वो, जैसे मान लीजिए ये दो आयन है, इनके बीच में यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी कैसी होती है, ज़्यादा, और ये किसी एक आयन के पास में होता है, पॉजिटिव आयन के पास में, तो एनर्जी कैसी होती है, कम होती है। तो हम बोल सकते हैं कि बीच में, अब देखिए यहाँ से इस इलेक्ट्रॉन के बीच में यहाँ पर एनर्जी कुछ इस तरह से बढ़ेगी और यहाँ पर कम होगी। अब यहाँ से यहाँ पर जाएगा तो फिर से बढ़ेगी और घटेगी, यहाँ से यहाँ पर आएगा इलेक्ट्रॉन तो फिर से बढ़ेगी और घटेगी। कहने का मतलब यह है कि जो पोटेंशियल है वो वेरिएबल है, ठीक है। तो पोटेंशियल वेरिएबल होने की वजह से बढ़ता और घटता था, एक बार इंक्रीज होगा एक बार डिक्रीज होगा। तो जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन अब दो आयन के बीच में से आगे चलेगा तो जो पोटेंशियल है वो पीरियोडिकली चेंज होता है, इसलिए इसको बोला जाता है पीरियोडिक पोटेंशियल। तो देखिए यहाँ पर इसको एक्सप्लेन किया गया, the highest potential in half way between the atom and goes to as position of the ion in approached. यहाँ पर ये अभी मैंने बताया था, वही लिखा गया है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो दो आयंस के बीच में मूव करता है, तो जो इसके बीच सेंटर में जो पोटेंशियल है वो कैसा हो जाता है, इंक्रीज, और जो इसके पास में होता है आयंस के पास में तो डिक्रीज हो जाता है पोटेंशियल। तो इसका मतलब पीरियडिकली चेंज होता रहता है, तो इसलिए इसको बोला जाता है periodic potential. This type of potential can be reached as follow. अब देखिए, sorry, this type of potential can be represented as follow. अब जो ये जो पोटेंशियल है ये इसको हम नीचे इस प्रकार से कुछ प्रदर्शित कर सकते हैं। ये हमारे पास पोटेंशियल है और ये बता रहा है आयंस को, तो इस तरह से ये जो पोटेंशियल है ये घटता और बढ़ता रहता है, इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है, तो इसलिए इसको बोलते हैं वेरिएबल। ये वेरिएबल है इसलिए इसको बोला जाता है पीरियोडिक पोटेंशियल, मतलब हर पीरियड के बाद में ये सेम सिचुएशन रिपीट करता है, रिपीट होता है बार बार, इसको बोला जाता है पीरियोडिक पोटेंशियल। आगे देखिए, इट इज नॉट, अब देखिए ये बार बार चेंज होता रहता है, तो होगा क्या, कुछ इस तरह से चेंज होने पर जो श्रोडिंगर इक्वेशन है वो इस टाइप के पोटेंशियल के लिए सॉल्व नहीं की जा सकती। जो श्रोडिंगर इक्वेशन है उसको सॉल्व नहीं किया जा सकता। मैंने आपको भी पता है कि जो श्रोडिंगर इक्वेशन है इस तरह के पोटेंशियल के लिए सॉल्व नहीं किया जा सकता। तो इसके लिए क्रोनिग और पेनी ने एक इसको सॉल्व करने के लिए एक मॉडल बनाया जिसका, जिसे हम डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए, it is not easy to solve Schrodinger equation with these potential. So according to Kronig Penney the periodic potential can be considered equivalent to the simplest rectangular potential. तो अब क्रोनिग और पेनी ने क्या किया, जो ये पोटेंशियल था, पीरियोडिक पोटेंशियल था, इसको रेक्टेंगुलर पोटेंशियल में कुछ इस तरह से, जैसे आपको नीचे यहाँ पर ये दिख रहा है, इस तरह से, इस तरह से इसको मान लिया कि ये इसके लगभग जैसा होता है। Periodic potential to same extent because this potential mentions several qual-, several qualities of the quantum behavior of the valence electron. जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है उसके जो क्वांटम बिहेवियर के जैसे इसकी जो क्वालिटीज है वो शो करता है। देखिए potential region in shown in figure, यहाँ पर आपको पोटेंशियल रीजन दिखाया गया है जो रेक्टेंगुलर शेप में है कुछ इस तरह से। तो इसको हम रीजन फर्स्ट नाम दे देते हैं और इसको रीजन सेकंड। ये जो एक्सिस है we x, ये बताती है पोटेंशियल को, और एक्स बता रहा है इसके जो आयंस है उसमें ये किस तरह से आगे जा रहा है उसको। तो यहाँ पर जो फर्स्ट रीजन है इसको तो बोला जाता है पोटेंशियल वेल, और जो सेकंड रीजन है इस तरह से इसको बोला जाता है पोटेंशियल बैरियर। क्या बोलते हैं? पोटेंशियल बैरियर बोला जाता है। यहाँ पर ये जीरो पोजीशन है, यहाँ से यहाँ तक जो गैप है ये ए है, और यहाँ से यहाँ तक का गैप है वो बी है, और ये किसका है? पीरियोडिक रेक्टेंगुलर पोटेंशियल है वन डायमेंशनल लैटिस में। अब देखिए इसका आगे, let the value of the potential area be zero in zero is less than x is less than a and V naught in minus b is less than a is less than zero. It can also be written as follow. तो देखिए हमने जो दो रीजन लिए थे, फर्स्ट और रीजन सेकंड, उसमें हमने कंडीशन अप्लाई की है कि जो एरिया है zero is less than a is less than, sorry zero is less than x is less than a, उसमें जो पोटेंशियल होगा वो कितना होगा? जीरो। और जो रीजन सेकंड था उसमें minus b is less than x is less than a, उसमें जो पोटेंशियल होगा वो कितना होगा? We not. एक बार आप डायग्राम को फिर से देखिए।
देखिए कुछ इस तरह से ये रीजन फर्स्ट है, इसमें जो x की वैल्यू होगी वो जीरो और a के बीच में वेरीज करेगी, और जो सेकंड है, सेकंड रीजन है, उसमें जो x है वो माइनस बी और जीरो के बीच में वेरी करेगा। यहाँ पर देखिए जो ये वाला पार्ट है, यहाँ पर जो पोटेंशियल है वो we not होगा इस पर। तो यहाँ पर जितने भी जो रेक्टेंगुलर पोटेंशियल है उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, we not हो जाएगी यहाँ पर। तो ये इसको हम नाम दे देते हैं we not. Clear है। देखिए first region V X is equals to zero, V X की वैल्यू जीरो कब होगी, जब zero is less than X is less than A. और जो सेकंड रीजन है उसमें V X is equals to V naught कब होगा, minus B is less than X is less than zero. ये कंडीशन है, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Here the energies of electron can be solved by using Schrodinger equation time independent wave. One dimensional के लिए हम Schrodinger time independent wave equation को यूज कर रहे हैं। तो ये है हमारी one dimensional time independent Schrodinger wave. D two psi upon d x square plus two m upon h cut square E minus V x psi is equals to zero. ये equation time Schrodinger time independent wave equation है। मैंने एक पहले वीडियो में भी डिस्कस किया था, आप उस वीडियो को यहाँ पर ऊपर आप आई वाला आई वाला जो बटन है कॉर्नर में उस पर क्लिक करके Schrodinger time independent wave equation के बारे में पढ़ सकते हैं। अब आगे देखिए, here we calculate for two regions. अब देखिए जो हमारी श्रोडिंगर श्रोडिंगर इक्वेशन है उसको हम कैलकु जो फर्स्ट और सेकंड रीजन है उसके लिए कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए जो फर्स्ट रीजन है ये रहा, इसके लिए we x की वैल्यू कितनी है, जीरो, और कंडीशन क्या है, zero is less than x is less than A. तो यहाँ पर हम वैल्यू रखते हैं जीरो, we की वैल्यू, we x की वैल्यू कितनी रख दें, जीरो रखें, तो ये आएगा d two psi one upon d x square plus two m h cut square E psi one. तो ये तो फर्स्ट रीजन के लिए होगा, is equals to zero, equation third. और सेकंड रीजन के लिए जो we x है वो किसके इक्वल होगा, we not के इक्वल होगा। तो ये we x की जगह हम यहाँ पर क्या लिख दें, we not. तो इक्वेशन क्या आएगी for second region, d two psi two upon d x square plus two m upon h cut square E minus V naught psi two is equals to zero. ये इक्वेशन हमारी फोर आ गई। और यहाँ पर हमने जो लिमिटेशन भी है वो लिख रखी है।
अब हम यहाँ पर जो two m E upon h cut square है इसको हम मान लेते हैं अल्फा स्क्वायर, और two m upon h cut square V naught minus E, यहाँ पर we not को और we not को बड़ा और ई नॉट को छोटा लिया गया है, और इसको हम मान लेते हैं बीटा स्क्वायर, कुछ इस तरह से। Let two m E upon h cut square is equal to alpha square and two m upon h cut square V naught minus E is equal to beta square. यहाँ पर जो अल्फा और बीटा है वो कांस्टेंट है। और देखिए where alpha and beta is real constant, here assume that the electron energy E is less than the potential V naught, it is V naught is greater than E. तो देखिए अब जो हमारी इक्वेशन थर्ड एंड फोर्थ है, इक्वेशन थर्ड एंड फोर्थ उसको री रीराइट करते हैं। तो रीराइट द श्रोडिंगर इक्वेशंस, तो यहाँ पर हमने अल्फा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर से इसको रिप्रेजेंट कर दिया है। ये इक्वेशन आ गई फिफ्थ और sixth. According to Bloch theorem, a single electron in the periodic potential region, the eigenfunction psi can be expressed as the multipli-, multiplication, sorry, multiplication of a plane wave e की power iota kx and the periodic function ukx of the lattice. जो हमारा जो ब्लॉक थ्योरम है उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, जो आइगन फंक्शन साई है वो किसके इक्वल होता है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन और जो पीरियोडिक फंक्शन है उसके मल्टीप्लिकेशन के इक्वल होता है। तो देखिए psi x is equal to E की power iota k x u k x, यहाँ पर क्या के क्या चीज़ है, वेव वेक्टर है। अब इसको हम दो बार डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है, डिफरेंशियल करेंगे इसका, तो differentiating equation seven with respect to x twice, तो ये क्या होगा, d psi up the first time करेंगे तो क्या होगा, d psi upon d x, इसका यू डॉट वी से करेंगे तो पहले तो हम इसका करेंगे तो ये क्या आएगा, आयोटा के आगे आ जाएगा और ये कांस्टेंट रह जाएगा। अब इसको कांस्टेंट रख देंगे और इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा d u k x upon d x. अब अगेन इसका करेंगे सेकेंड टाइम तो ये क्या होगा, d two psi upon d x square. अब इसको भी ठीक वैसे यू डॉट वी मेथड से करेंगे तो फर्स्टली हम फर्स्ट हम क्या करेंगे, इसको करेंगे और इसको कांस्टेंट रख देंगे। तो इसका जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो यहाँ पर होगा आयोटा इंटू आयोटा और ये हो जाएगा के स्क्वायर। और हम जानते हैं iota into iota is equals to iota square होता है, और आयोटा स्क्वायर किसके इक्वल होता है, माइनस वन के इक्वल होता है। तो मैंने यहाँ पर डायरेक्ट ही माइनस अप्लाई कर दिया और ये कांस्टेंट है ही। अब क्या करते हैं, जो ये वाला है इसको कांस्टेंट रख देते हैं और इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं, और फिर इसका भी करते हैं यू डॉट वी मेथड से। तो यहाँ पर आपके पास दो, दो टर्म्स एक जैसी आएगी ये वाली, तो यहाँ पर मैंने टू लगा दिया, उन दोनों को ऐड कर दिया एक साथ, इसलिए ये यहाँ पर क्या आ गया, टू आया है। क्लियर है इतनी बात? और आगे इसको सॉल्व किया है। अब जो हमारी ये इक्वेशन आई है d two psi upon d x square की, इसको हम इक्वेशन फाइव में पुट करते हैं। देखिए हमारी इक्वेशन फाइव ये रही हमारी equation five, d two psi one upon d x square plus alpha square psi one is equals to zero. ये वैल्यू यहाँ पर हम किसकी वैल्यू रखेंगे, इसकी वैल्यू रखेंगे और साई वन की वैल्यू रखेंगे। ये वैल्यू रख दी यहाँ पर हमने इस तरह से, और यहाँ पर आ जाएगा अल्फा अल्फा स्क्वायर और ई की पावर के एक्स यू वन। ये वैल्यू किसकी है, साई की वैल्यू है, साई वन की वैल्यू, जो इक्वेशन सेवन में आपको यहाँ पर है, ये रही, ये साई की वैल्यू है और ये d two psi upon d x square की वैल्यू है। ये दोनों वैल्यू हमने पाँच में पुट की है, तो ये इक्वेशन आएगी। अब क्या करते हैं, इसमें डिवाइड करते हैं ई की पावर आयोटा के एक्स का। Dividing the above equation by e की पावर आयोटा के एक्स, तो यहाँ पर जब डिवाइड करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, d two u d two u one upon d x square plus iota k d u upon d u one upon d x minus k square u one plus iota k d u one upon d x plus alpha square u one is equals to zero. अब देखिए यहाँ पर ये वाली टर्म्स और ये वाली टर्म्स दो बार है तो इसको ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा two iota k d u one upon d x square, और इसमें और इसमें यू वन को कॉमन ले लेंगे तो ये आ जाएगा alpha square minus k square और इक्वल्स टू जीरो। ये इक्वेशन नौ है। अब जो हमारी इक्वेशन एट है ये वाली और इक्वेशन सेवन है ये वाली, इन दोनों की वैल्यू हम रखेंगे इक्वेशन सिक्स में। देखिए इक्वेशन सिक्स ये रही हमारी equation six, d two u psi two upon d x square minus beta square psi two equals to zero.
यहाँ पर वैल्यू पुट करके जिस प्रकार से हमने ऊपर सॉल्व किया है ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो ये क्या आएगा, d two u two upon d x square plus two iota k d u two upon d x minus beta square plus k square u two is equals to zero. तो ये हमारी इक्वेशन टेन हो गई। जैसे हमने नाइन को सॉल्व किया था वैसे इसको सॉल्व करके लिखा है। तो अब देखिए जो इक्वेशन नाइन और टेन है वो सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है। इसका जो जनरल सॉल्यूशन होता है ये हमने पहले भी पढ़ा है किस तरह से इसका जनरल सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने जनरल सॉल्यूशन करके लिख दिया, u one is equals to a e की power, power iota alpha minus k x plus beta b e की power minus iota alpha plus k x और u two is equals to c e की power beta minus iota k x plus d e की power minus beta plus iota k x. ये इक्वेशन इलेवन और ट्वेल्व हो गई। और यहाँ पर जो ए बी सी डी है ये आर्बिट्री कांस्टेंट है, जिनकी वैल्यू है वो लिमिटेशन और कंटिन्यूटी के रिस्ट्रिक्शन में होती है। देखिए where a b c and d are arbitrary constant whose value of determinant by the limits and continuity restriction on psi and d psi upon d x. अब देखिए हम यहाँ पर लिमिटेशन लगाते हैं। लिमिटेशन क्या है कि con-, continuity of psi and d psi upon d x is equals to x is equals to zero के लिए। तो ये क्या आएगा, देखिए x is equals to zero पर कंडीशन you one और you to दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, और इनका d, d u one upon d x है वो भी किसके इक्वल हो जाएगा, d u two upon d x के। कब, जब x is equals to zero है। तो यहाँ पर जो ये वैल्यू रखेंगे तो क्या आएगा, a plus b is equals to c plus d, और जो हमारी इक्वेशन थी अभी पीछे वाली इलेवन और ट्वेल्व उसको सॉल्व करते हैं इसके अकॉर्डिंग, तो हमारे पास ये कंडीशन आती है a plus b is equals to c plus d, और दूसरी है तो iota a alpha minus k minus iota b alpha plus k is equals to c beta minus iota k minus d beta plus iota k. ये इक्वेशन फोर, ये इक्वेशन फोर्टीन हो गई। Similarly x is equals to a and x is equals to minus b पर जो कंडीशन है वो क्या होगी, u one and u two क्या हो जाएगी, एक इक्वल हो जाएंगे, और जो d u one upon d x is equals to d u two upon d x ये भी इक्वल हो जाएंगे।
तो उसको हम कैसे लिख सकते हैं, ए ई की power iota alpha minus K A plus B E की power iota alpha plus K into A is equal to C E की power minus beta minus iota K into B plus D E की power beta plus iota K into B. ठीक इसी प्रकार से इसको लिख देंगे। तो अब देखिए जो इक्वेशन थर्टीन, इक्वेशन थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन है, इसको हम डिटरमिनेंट, डिटर्मिनेंट के रूप में सॉल्व करते हैं, जिसका जो कांस्टेंट है वो किसके इक्वल हो जाए, जीरो के इक्वल हो जाए। जो कोफिशिएंट ऑफ कांस्टेंट है वो किसके इक्वल हो जाना चाहिए, जीरो के इक्वल होना, हो जाना चाहिए। Equation thirteen, fourteen, fifteen and sixteen can be solve provided the determinant of the coefficients of constant thirteen, fourteen, fifteen, sixteen become zero. तो ये हमने एक डिटर्मिनेंट बनाया है, जो अबव इक्वेशन है थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन उसके अकॉर्डिंग, जो किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल है। तो ये हो जाएगा one, one minus one minus one iota alpha minus K minus iota alpha plus K minus beta minus iota K beta plus iota K, कुछ इस तरह से है, आप इसको देख लेना। अब देखिए, अब इसको जब हम सॉल्व करते हैं, ये काफ़ी थोड़ा टिपिकल होता है सॉल्व करना। इसको जब सॉल्व करते हैं, मैंने यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिया है, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, beta square minus alpha square upon two alpha beta sine hyperbolic beta B sine alpha A plus cos hyperbolic beta B cos alpha A is equals to cos K A plus B, और इक्वल इक्वेशन हो गई सेवनटीन। अब देखिए इसको सॉल्व करना काफ़ी टिपिकल था। तो जो क्रोनिग और पेनी है उन्होंने क्या किया था, इसको डिस्क्राइब करने के लिए कंडीशन अप्लाई की जो कुछ इस तरह से है। Solving this equation is very difficult, so in order to get a simple solution in this equation Kronig Penney describe a situation in which the value of V naught tends to infinity and B tends to zero and V naught B are finite exist, the potential field become like a delta function. कहने का मतलब यह है कि V naught tends to infinity and B naught B tends to infinity पर जो वी नॉट बी है वो कैसा होना चाहिए, फाइनाइट होना चाहिए, और जो पोटेंशियल एरिया है वो डेल्टा फंक्शन के इक्वल हो जाए। तो इस, इस स्थिति में क्या हो जाएगा, जो सूक्ष्म, जो जालक की सूक्ष्म चौड़ाई है वो इन्फिनिटिव पोटेंशियल के जो पीरियोडिक फ्रीक्वेंसी है उसके सम इक्वल हो जाती है। तो देखिए, in this case the lattice act like a Periodic potential barrier of a small width and infinite potential. Finite value of V naught B and V naught tends to infinitive and B tends to infinite define barrier strength. V naught V naught tends to infinity और B tends to zero पर जो V naught B की जो फाइनाइट वैल्यू है उसके लिए जो बैरियर स्ट्रेंथ है वो क्या दो, दो सॉरी बैरियर स्ट्रेंथ है वो क्या कहलाती है, सॉरी जो V naught tends to infinity और B tends to zero पर V naught B की जो फाइनाइट वैल्यू है वो क्या कहलाती है, बैरियर स्ट्रेंथ कहलाती है। अब देखिए for barrier width B tends to infinity, अब देखिए B tends to infinity है तो साइन हाइपरबोलिक बीटा बी है ये किसके, ये किसके इक्वल हो जाएगा लगभग बीटा बी के लिए, और जो कॉस हाइपरबोलिक बीटा बी है वो किसके इक्वल हो जाएगा लगभग वन के इक्वल। तो ये जो हमारी कंडीशन आई है ये कंडीशन हम रखेंगे इक्वेशन सेवनटीन में। देखिए इक्वेशन सेवनटीन, ये रही हमारी इक्वेशन सेवनटीन। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो b है उसकी वैल्यू तो हो जाएगी जीरो और साइन हाइपरबोलिक बीटा बी है ये किसके इक्वल हो जाएगा बीटा बी के लिए, और जो कॉस हाइपरबोलिक बीटा बी है किसके इक्वल हो जाएगा लगभग वन के इक्वल हो जाएगा। तो हम यहाँ पर इसकी वैल्यू, इसमें वैल्यू रखें तो क्या आएगा देखिए, तो ये आएगी A beta square minus alpha square beta B बट्टे टू बीटा, और यहाँ पर sine alpha A upon alpha A plus cos alpha is equals to cos K A. और हम क्या करते हैं, ये जो वैल्यू है A beta square minus alpha square beta B upon two beta, इसको हम क्या मान लेते हैं, पी मान लेते हैं। ये पावर ऑफ, ये पावर ऑफ पोटेंशियल कहलाती है, यहाँ पर पी मान लेते हैं तो ये क्या कहलाती है, पावर ऑफ पोटेंशियल। तो यहाँ पर वैल्यू पुट करें पी की, तो ये हो जाएगा P sine alpha A upon alpha A plus cos alpha A is equals to cos K A, equation eighteen, where P is equals to beta square minus alpha square beta A B upon two beta is equals to A B V naught minus two E M upon H cut square. तो ये है इस यहाँ पर पी क्या कहलाता है, पावर ऑफ पोटेंशियल कहलाता है, इसको हम पावर ऑफ पोटेंशियल भी बोलते हैं।
तो ये जो हमारी इक्वेशन आई थी अभी 17 और इक्वेशन 18, ये दोनों इक्वेशन क्या कहलाती है, Kronig penney equation कहलाती है। देखिए if V naught is very very greater than E, means यहाँ पर जो we not है वो काफ़ी ज़्यादा लार्ज हो ई से, तो जो पी है वो लगभग इक्वल हो जाएगा एम ए बी और V naught upon H cut square, कुछ इस तरह से यहाँ पर। तो जो इक्वेशन 17 and 18 are Kronig Penney equation where P is power of potential. अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, जो P की वैल्यू आई है इसमें दो कंडीशन ले लेते हैं। वो कौन कौन सी कंडीशन होगी, यहाँ पर जो इक्वेशन 18 है यहाँ पर कंडीशन, पहली कंडीशन तो ये लेते हैं कि P is equals to zero और दूसरी कंडीशन क्या लेते हैं, P tends to infinity. मतलब पहली जो कंडीशन है उसमें P की वैल्यू तो जीरो रखेंगे और जो दूसरी कंडीशन है उसमें P की वैल्यू कितनी रखेंगे, infinity. Case first, from equation 18 for P is equals to zero, P is equals to zero के लिए इक्वेशन 18 क्या बनेगी, यहाँ पर हम जीरो रखेंगे तो ये तो पूरा जीरो हो जाएगा। यहाँ पर क्या बचेगा, cos alpha A is equals to cos K A. ये देखिए इस तरह से cos alpha A is equals to cos K, alpha is equals to K, तो अल्फा किसके is equals हो जाएगा, के के। अब हमने पहले अल्फा को क्या माना था, two M E upon H cut square, sorry alpha square को क्या माना था, two M E upon H cut square. तो अल्फा की जगह हमने ये वैल्यू रख दी तो ये भी किसके इक्वल हो जाएगा, के स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। या फिर यहाँ से ई की वैल्यू कैलकुलेट करें तो एच यहाँ पर आ जाएगा, टू एम बट्टे में आ जाएगा और E is equals to H cut square upon K square upon two M, ये वैल्यू आ गई। तो ये तो देखिए ई की वैल्यू आई है, ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, उसमें जो एनर्जी का, एनर्जी की वैल्यू है वो फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी के अनु, अनुसार ही हमारे पास आती है और ऊर्जा किसके इक्वल हो जाती है, फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी के अकॉर्डिंग। मेरे कहने का मतलब यह है कि जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है वो किसके इक्वल होगी, फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी के अकॉर्डिंग जो एनर्जी आती है उसके इक्वल हो जाएगी। This value of energy of the valence electron is equals to the energy value obtained from the free electron theory. अब देखिए क्या सेकंड पर बात करें तो जो इक्वेशन 18 है उसमें हम P की वैल्यू कितनी रखेंगे, इन्फिनिटिव। तो P की वैल्यू यहाँ पर रखेंगे from equation 18 P tends to infinitive. तो इक्वेशन 18 में इन्फिनिटिव रखने से पहले हम क्या करेंगे, पी को डिवाइड करेंगे, नीचे पी का डिवाइड करेंगे तो यहाँ तो आ जाएगा sine alpha A upon alpha A plus cos alpha A upon P, और किसके इक्वल होगा cos K A upon P. अब यहाँ पर पी की वैल्यू रखेंगे तो sine alpha A upon alpha A किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। देखिए इस तरह से हमने पी की वैल्यू जीरो रखी तो साइन अल्फा ए किसके इक्वल हो गया, जीरो के। अब हम जानते हैं कि sine alpha A is equal to plus minus N pi, ये एन पाई के इक्वल हो जाएगा। एन की वैल्यू zero one two three four कुछ भी हो सकती है। और ए को इधर भेज दें तो ये डिवाइडेशन में आ जाएगा, और यहाँ पर इसका स्क्वायर करें तो alpha square is equals to N square pi square upon A square. और अल्फा स्क्वायर की वैल्यू हमने पहले जो ली थी वो कितना था, हमने माना था अल्फा का मान two M E upon H cut square किसके इक्वल था, अल्फा स्क्वायर के। तो यहाँ पर हमने वैल्यू रख दी। तो अब यहाँ से फिर से एनर्जी है उसकी वैल्यू कैलकुलेट करें तो E is equals to N square H cut square pi square upon two M A. जो एच कट है, एच कट किसके इक्वल होता है, एच अपॉन टू पाई के। यहाँ पर मैं लिख दूँ H cut is equals to H upon two pi के इक्वल होता है। तो यहाँ पर हम एच कट की वैल्यू रखें तो ये हो जाएगा N square H square upon eight M A square. तो ये हमारे आ गई एनर्जी की वैल्यू। तो यहाँ पर देखिए जो एनर्जी ई है वो वेव वेक्टर वेव कांस्टेंट है उस के पर डिपेंड नहीं करता। Here energy E doesn't depend on constant K. In this case the energy level are discontinuous. जो एनर्जी लेवल होंगे वो किस तरह से होंगे, डिसकंटिन्यू होंगे, मतलब कंटिन्यू नहीं होंगे। This result is similar to energy level of particle in one dimensional potential. जो रिजल्ट है हमारा वो किसके इक्वल है, वन डायमेंशनल एनर्जी लेवल के पार्टिकल उसके इक्वल है। अब देखिए हमने एक ग्राफ प्लॉट किया है, एक ग्राफ जो हमने इक्वेशन 18 ली थी उसके corresponding. A graph P sine alpha A upon alpha A plus cos alpha A versus alpha A के बीच में हमने ग्राफ प्लॉट किया कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर ये वाला जो गैप है इसको हम बोलते हैं एनर्जी गैप, और ये वाला गैप है उसको अलाउड एनर्जी बोलते हैं। क्लियर है इतनी बात? तो ये थी हमारी इसकी जो ग्राफ है उसके बारे में कुछ इस तरह से ग्राफ आता है इसका, पाई टू पाई थ्री पाई, और यहाँ पर ये हमने जो एक्सिस लिया है ये हो गया P sine alpha A upon alpha A plus cos alpha A, और ये हो गया वी अल्फा ए के अकॉर्डिंग। तो ये था हमारा Kronig penney model. वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का थैंक्स। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। Thank you.